सेहत इस ब्रॉट तो यू बाई लिवोजन टॉनिक थकान और कमजोरी से दे आजादी क्या हुआ गाड़ी ज्यादा बड़ी है गाड़ी अरे काश मुझमें ये सोफा पुछ करने की ताकत होती थकान और कमजोरी खुन में आईरन की कमी के लक्षन है लीजे लिवोजन टॉनिक इसमें है और गानिक आईरन और कई ऐसे तत्व जो दें कमजोरी से आजादी नमस्कार अदाफ मेरा नाम है सर्वत आप देख रहे हैं सेहत ललन टॉप का हिल्द शो जहां बात होती है हमारे और आपकी हिल्द की पहला सेग्मेंट है हाल चाल आज बात करेंगे चेहरे पर दिखने वाली लाल नसों के बारे में इन्हें कैसे हटा सकते हैं दूसरा सेग्मेंट जहतन की बात क्या खाना खाने के फॉरण बात नहीं नहाना चाहिए और तीसरा सेग्मेंट है खुराग यानि एक जखकास सी हेल्थ टिप जैसे सबजियां खरीते वक्त रियूजबल थेलों का इस्तमाल करते हैं तो ये गल्ती हर्गिस ना करें वेदिका दिल्ली के रहने वादी हैं 31 साल की है अब इनके हमें कई मेल्स आ चुके हैं इनको एक परेशानी है इनके चहरे पर लाल रंग की नसे दिखती है ये दिक्कत कई सालों से थी पर उमरे के साथ ये नसे और ज्यादा साफ दिखने लगी है साथ ही पूरे चहरे पर भी दिखती है वेदिका मोडलिंग करती है अब यह नसे उनके लिए एक परिशानी का सबब बनती जा रही है पहले वो foundation की मदद से ने ढखने की कोशिश करती थी पर अब यह नसे foundation लगा कर भी दिखती है वेदिका को कोई खास health problem नहीं है इसलिए उन्हें समझ में नहीं आ रहा है कि ऐसा क्यों हो रहा है कुछ आती है कि हम इस topic पर एक episode बनाएं doctors से जाने कि ऐसा क्यों होता है और इससे कैसे निप्टें तो शलिए सबसे पहले जानते हैं कि चहरे पर लाल रंगी नसे किन कारणों से दिखती है और exactly क्या होती है शरीर या कि चहरे के ऊपर होने वाली लाल नसो को आप भाषा में बोलते हैं broken capillaries इसको हम medically बोलते हैं telengectasia broken capillaries अपने में असल में misnomer मिस्नोमर का मतलब यह है कि जैसा सुनने में लग रहा है कि कुछ capillaries है जो की break कर गई है ऐसा बिलकुल भी नहीं होता है हमारी तो इसको हम बोलते हैं डाइलेटिड ब्लड वेसल्स मेडिकली अगर हम बात करें तो ये एक हामलेस कंडिशन है और जो भी मरीद इसका इलाज कराने हमारे पास आते हैं वो आते हैं इसके लिए एस्थेटिक रीजन्स लेकिन हमारे लिए समझना जरूरी है कि यह बहुत ब्रॉड केटिगरी है बहुत सारी ऐसी बीमारियां हैं जिसमें की बड़ा सिमिलर सा निशान नजर आता है कुछ इस तरह की बीमारियां हैं जैसे की कुछ autoimmune diseases हैं जैसे कुछ vascular malformations हैं यहां तक कि कुछ इस तरह की स्किन कैंसर भी जिसमें की जो अपिरेंस है वह एकदम broken capillaries या फिर डालेटेट वेसल्स जैसी ही आती है इसलिए हमारे लिए यह ध्यान जेना बहुत जरूरी है कि अगर हमें broken capillaries है और अगर वह साइज में या फिर नंबर में बढ़ रही है तो हम लोग जाकर के अपने जो vessel wall है वो adapt होता है कि जब blood pressure थोड़ा बढ़ेगा तो उसके साफसे वो expand कर सकती है और जब blood pressure थोड़ा घटेगा तो उसके साफसे वो contract कर सकती है तो यह जो blood की vessel wall है यह expansion और contraction दोनों के लिए capable होती है अगर किसी कारण से blood का pressure बहुत जादा बढ़ता है या फिर हमारी जो सबसे जरूरी रीजन है वो है genetic reason इसका मतलब यह है कि जब हमारे ऐसे कुछ genes है जिस कारण से हमारे family में हमारे परिवार में ऐसे genes exist करते हैं जिस कारण से उन्हें यह बीमारी हुई थी उसी कारण से हमें यह problem आ सकती है इसके अलावा दूसरा एक important reason है sun exposure यह देखा जाता है कि जब हम लोग बहुत लंबे समय तक बहुत सालों तक धूप में बाहर निकलते हैं तो sun rays से हमारे skin की superficial layers damage हो जाती है खासकर collagen और elastin नाम के दो proteins जो कि हमारे blood vessels को support करने का काम करते हैं उनका जो quantity है वो कम हो जाती है इस कारण से यह dilated vessels नजर आ सकती है इसके अलावा जो females ह है उनमें यह देखा जाता है कि pregnancy में ऐसे hormonal changes होते हैं और जो blood circulation होता है थोड़ा सा उसका pressure थोड़ा ज्यादा रहता है जिसे कहते हैं hyper dynamic circulation उस कारण से भी dilated veins आ सकती है environment का इसमें डेफिनिट रोल है अगर हम ऐसे environment में रहते हैं जहां पर pollution बहुत जादा है उससे हमारी skin constantly damage हो सकती है अगर हम इस तरह के कुछ procedure करते हैं जिसे मालेचे कि इंडिया में देखा जाता है कि कई लोग अपने face को scrub का इस्तेमाल करते हैं ताकि वो dead skin cells को remove करें तो दे कि वैसिया में होता है की हमारे चेहरे पे लाल लाल र 59 निषान आजाते हैं लाल पढ़ जाता है जब धूक में जाते है तो खुझली जलन वगेरा होने लग जाती है उस बीमारी में देखा जाते है कि बलुछ बल्र मेंẳ वैसल थी हlift हे जाते हैं कि जो लोग इकरीं करते ह किन कारणों से आपके चेहरे पर या शरीर पर लाल रंग की नसे दिख रहे हैं यह आपने जान लिया अब बात करते हैं बचाव कुछ घरे लो उपचार और इलाज की देखे जनेटिक्स तो हमारा खास कंट्रोल नहीं होता है लेकिन इसके लावा जितने सारे फैक्टर्स हैं कि हम एक्स्ट्रीम सन एक्स्पोजर से बचें अगर अमें धूप में जाना ही है तो अच्छी संस्क्रीम का इस्तेमाल करें एक्स्ट्रीम हीट से बचें जिन लोगों को डिलेटिट वेसल्स हैं वो स्टीम स्वाना स्पा वगरा से बचें अपने चेहरे को बहुत गरम पानी से ना धुए इसके अलावा जो इस तरह के खाने के आइटम्स हैं जैसे कि स्पाइसी फूड हो गया जैसे कि अपका कॉफी टी और एक्सेसिव एल्कोहल इंटेक इस सबसुत दूर रहे तो इससे इसका प्रिवेंचन होता है तो इसके ट्रीटमेंट की बात करें तो देखिए सबसे पहले तो यह ज़रूरी है कि हम इस डिग्नोस को कंफर्म करें मैं कि अपको बताया कि ऐसी और भी बिमारिया होती है जो कि डिलेटेड वर्स जिसी नजर आ सकती है तो अपने डिमेटोलोजिस से मिले इसके इलाज में कुछ होम रेमेडीज है जैसे कि कई लोगों में देखा जाता है कि जब ठंडे पानी से अपने चहरे को दूते हैं कुछ होम रेमेडीज बहुत जादा कामकारगर नहीं रहाती है सबसे अच्छा जो इलाज होता है वो होता है लेजर्स के द्वारा कुछ इस तरह के लेजर्स जो कि हमारे ब्लड के इंदर मौजूद हेमोगलोबिन को टार्गेट करते हैं उससे यह होता है कि हमारा ब्लड होता है द्रगेट जाता है जो हमारे वेसल बॉल सो होती है वह कोलापस कर जाता है और ग्रैजुली यह जो ब्लड वेसल से खतन हो जाती ह्हाथ इस तरह की जो लेजर्स कि इसतेमाल करते हैं वह एलेक्जंडराइट लेजर अशे औकिल्ग याइग लेजर इसके आलावा हम लोग प लिप साब को बताई है वो वेदिका और इस परिशानी से जूज रहे बाकी लोगों की काम जरूर आएंगी अब बढ़ते हैं सेहत के अगले सेग्मेंट की तरव आपने से कितने लोगों ने ये सुनाए कि खाना खाने के फॉरन बात नहीं नहाना चाहिए भई मैंने तो पूरी जिंदगी सुनाए अब इसके पीछे क्या लॉजिक है क्या वाकई ऐसा नहीं करना चाहिए बड़े बुजूर्ग कहते हैं कि ऐसा करने से पेट में दर्द और बध़जनी हो जाती है जब आमने एक्सपर्ट से यही सवाल किया तो बता चला ना ये पूरी तरहां से सही है और ना ही पूरी तरहां से गलत देखिए जब आप गर्म पानी से नहाते हैं तो आपके शरीर में एक तरहां का आक्शन होता है जिसे कहते हैं हाइपर थर्मिक अब इसमें आपके शरीर का तापमान एक या फिर दो डिग्री से बढ़ जाता है हाइपर थर में के आक्षिन आपके लिए फाइदे मन भी है इससे आपके इम्यून सिस्टम को ज्यादा फाइदा पहुचता है नर्विस सिस्टम रिलाक्स होता है साथ ही पसीने की जो ग्रंथियां है वो शरीर में जबा गंदगी को बाहर निकालती है पर जब आप खाना खाते हैं उस समय आपके शरीर का तापमान थोड़ा बड़ा हुआ होता है क्यों? क्योंकि खाना पचाने वाले अंगों में ब्लड फ्लो बढ़ता है अब ऐसा माना जाता है कि इस स्थिती में आपके बोड़ी कंफ्यूज हो जाती है नतीजा खाना पचाने में परिशाने पर इस बात कोई साइंटिफिक प्रूफ नहीं है ना इसे साबित करते हुए और ना ही इसे जुटलाते हुए तो खाना खाने के फॉरण बात गरम पानी से नहा सकते हैं या नहीं ये तो डॉक्टर्स पुकता तोर पर नहीं बता सकते हैं पर हां ठंडे या फिर गुनगुरे पानी से नहा सकते हैं इससे आपके शरीर का तापमान नहीं बढ़ता है, नहीं आपका खून आपके पाचन तंत्र की तरफ भागता है। एक बात और नहाने से आपके दिल की जो धड़कने हैं वो थोड़ी तेज हो जाती हैं। अब अगर उस केस में आपका पेट भरा हुआ है, तो आपको सहच महसूस नहीं होता है। अगर आप रिस्क नहीं लेना चाते हैं, तो खाना खाने के 20 मिनट बाद नहाने जाएं। समझे। अब बारी है सेहत के अगले सेग्मेंट की, खुराग एक जखास सी हेल्थ टिप। प्लास्टिक ब्यान से एक चीज तो अच्छी हुई है, लोगों ने रियूसबल थैलियां इस्तिमाल करना शुरू कर दी हैं। कपड़े की, जूट की। अब अगर आप भी रियूसबल थैलियां इस्तिमाल करते हैं, तो एक बात बताइए, जिस थैली में आप अपना राशन लेने जाते हैं, उस थैली को आपने आखरी बार कब धोया था। दिक्कत यह है कि अगर आप उसमें कच्चा खाना जैसे मीट, चिकन, अंडे भी लाते हैं, तो आपके बैक के अंदर बैक्टीरिया जमा होते रहते हैं। यह बैक्टीरिया ट्रांसवर हो सकते हैं आपके बाकी समान में अगर आप अपने बैक को नहीं धोते हैं। अगर आपका बैक कपड़े का है तो आप उसे वाशिंग मशीन या फिर साबुन और गुनगुरे पानी से धो सकते हैं। अगर आपके बैक पर एक प्लास्टिकी परत है तो उसे अंटी बैक्टीरियल वाइप या फिर स्प्रे से साफ करें। आज सहत में इतना ही। अच्छा कर आप एक डॉक्टर है और आपसे कुछ शेर करना चाहते हैं। तो जो इमिल आइडी इस वक्त आपको अपनी स्क्रीन पर दिख रही है उस पर हम एक मेल भेज दीजे। क्यामरे के पीछे हमारे साथ हैं विभग। ये वडियो फेसबूक पर देख रहेए तो हमारे फेसबुक पेजको लाइक करें। यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आईकन पर जरूर क्लिक कर दीजेत्य. ताकि जब भी हम कोई नया विडियो अपलोड करें। तो उसका नोडिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुचे, शुक्रिया